Hi friend, मैं अमित कुमार और आप देख रहे हैं All Hindimehelp YouTube channel. Friend, अगर आपके पास ब्लॉग वेबसाइट है और four zero four का एरर आ रहा है, यानी कि Page Not Found का एरर आ रहा है, तो उसको कैसे ठीक करते हैं। हो सकता है फ्रेंड आपका एक यूट्यूब चैनल भी हो तो भी आ सकता है, और कैसे आते हैं और इसको कैसे ठीक करते हैं इस वीडियो में आपको अच्छे से बताएंगे। तो अगर आप बिल्कुल नए हैं इस चैनल पर, नए फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर दे, जिससे कि हमारी लेटेस्ट वीडियो के अपडेट सबसे पहले मिले। देखिए फ्रेंड, जब हम अपनी वेबसाइट को wordpres पे अभी कुछ दिन पहले ले गए थे तो क्या हुआ था, मेरे साथ काफ़ी सारी दिक्कत आई थी। Page not found का हर समय जो है कि Page Not Found का एरर आ रहा था, तो वहाँ पे तो परमालिंक की सेटिंग की वजह से हो रहा था। तो वो तो मैं पता है, जैसे कि यहाँ पे कोई पोस्ट ओपन करेंगे तो ये परमालिंक होता है और वहाँ पे परमालिंक जो है कि कस्टम लगाया जाता है। तो ये सारा कुछ हम बता दिए। परमालिंक Page Not Found का एरर कब आता है मैं आपको अच्छे से बताने वाला हूँ। जिससे कि आप गूगल में कोई भी पोस्ट लिखते हैं तो एक टाइटल बनाते हैं और टाइटल बनाने के बाद से आप उसको बाद में जब एडिट करते हैं, टाइटल को चेंज करते हैं, परमालिंक चेंज करते हैं, और जो आपकी पहले वाली जो परमालिंक होती है और टाइटल होता है गूगल में, गूगल के जो क्राउलर होते हैं, यानी कि जब आप अपनी वेबसाइट को वेब मास्टर टूल में जब सबमिट करते हैं गूगल सर्च कंसोल में, तो गूगल के जो क्राउलर होते हैं आपकी जो ओल्ड पोस्ट होती है, यानी कि ये व्हाट्सएप से पैसे कैसे कमाई, ये ओल्ड टाइटल है और इसको बाद में हम लिखेंगे व्हाट्सएप से पैसे कमाने के तरीके, तो ये थोड़ा चेंज हो जाएगा, इसमें कुछ ना कुछ चेंज हो जाएगा। जब हम अपने टाइटल को चेंज करेंगे तो यहाँ पे चेंज हो जाएगा। उसके बाद से आपको क्या करना होगा, ये जब गूगल के जो क्राउलर होते हैं ये पहले इंडेक्स कर लेते हैं और गूगल में जब कोई सर्च करता है, आपकी पोस्ट रैंक करती है, तो वहाँ पे अगर आपकी पोस्ट को कोई ओपन करता है तो Page Not Found का एरर आता है, four zero four का एरर आता है और वहाँ से रीडायरेक्ट होम पेज पे जाता है। तो आपको क्या करना होगा, जब भी आप पोस्ट लिखिए तो एक सोच समझ के अच्छे से कीवर्ड फाइंड करके लिखिए, जिससे कि आपको बाद में एडिट ना करना हो और four zero four का एरर ना आए। तो ये छोटा सा जो है कि वीडियो बताया हूँ कि four zero four Error कब आता है। तो फ्रेंड, जितने भी आपके ब्लॉग का टाइटल है और गूगल में इंडेक्स कर जाते हैं और बाद में आप लोग एडिट करते हैं तो वहाँ पे आपको क्या मिलता है, four zero four का एरर, यानी कि चार सौ चार का एरर और Page Not Found का एरर। तो आप जब भी पोस्ट लिखे तो सोच समझ के लिखिए, अच्छा टाइटल बना के लिखिए, उसको बाद में एडिट ना करें। चाहे आपका यूट्यूब चैनल हो, यूट्यूब चैनल के लिए टाइटल लिख रहे हो या फिर ब्लॉग के लिए टाइटल लिख रहे हैं, तो उसको बाद में एडिट करेंगे तो फिर आपका जो है कि पोस्ट जो है कि जो पहले से रैंक है वही गूगल शो करेगा और उस टाइटल पे जो है कि जो यूजर सर्च करेगा और क्लिक करेगा तो वो Page Not Found का एरर दिखाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको पता चल गया होगा Page Not Found कब आते हैं और कैसे इसको ठीक करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कॉमेंट करके बताइए। Thanks for watching.